गाजा में hamas के लड़ाके गुरिल्ला युद्ध में इजरायली सैनिकों पर चौतरफा हमले कर रहे हैं। वहीं उत्तरी फ्रंट पर यमन का हूती, सीरिया और इराक के प्रतिरोधी इजरायल के लिए एक ऐसी आग बन गए हैं जो उसे बार बार जला रही है। और अब इसी कड़ी में इराक के प्रतिरोधी समूह ने ईलट पर एक बहुत बड़ा हमला किया है। प्रतिरोधी समूह का कहना है कि उन्होंने इजरायल के कब्जे वाले उम अल रशरश यानी ईलत पर हमला किया है। प्रतिरोधी समूह ने अपने बयान में कहा कि यह हमला गाजा में उत्पीड़ित फिलिस्तीनियों के समर्थन में किया गया है। गौर करने वाली बात यह है कि अब हूती के हमले अगले चरण में पहुंच चुके हैं, जिसके तहत वो इजरायली बंदरगाहों पर ज्यादा हमले कर रहा है और इन हमलों में प्रतिरोधी समूह ने हूती के साथ हाथ मिला लिया है। हूती के प्रमुख सैयद अब्दुल मलिक अल हूती ने भी इस बात की पुष्टि की है। बड़ी बात यह है कि ये पहली बार नहीं है जब इराक से ईलत पर कोई हवाई अटैक हुआ हो, बल्कि इससे पहले भी सीरिया और इराक के प्रतिरोधियों ने उत्तरी इजरायल पर कई ड्रोन फायर किए हैं। और हालिया हमले को लेकर इजरायली सेना का कहना है कि उसने पूर्व की दिशा में रात के वक्त 2 ड्रोन्स को मार गिराया है। ये ड्रोन इजरायल की तरफ बढ़ रहे थे। idf का कहना है कि ये ड्रोन इजरायल के हवाई क्षेत्र में नहीं घुस पाए थे, इन्हें इससे पहले ही मार गिराया गया। वहीं इराकी प्रतिरोधी समूह का कहना है कि उसने ईलत में एक वैध टारगेट पर ड्रोन हमला किया है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां इराक का प्रतिरोधी समूह इजरायल पर हमले कर रहा था, वहीं दूसरी तरफ वेस्ट बैंक में इजरायली सेना मैदान छोड़कर पीछे हट रही थी। दरअसल इजरायली सेना ने कई घरों में छापेमारी की थी और कुछ फिलिस्तीनियों को हिरासत में लिया था, लेकिन इस दौरान idf को भारी प्रतिरोध का सामना करना पड़ा। 23 जुलाई 2024 की सुबह अल-कुद्स ब्रिगेड ने कलंदिया रिफ्यूजी कैंप के भीतर idf पर हमला कर दिया और इस हमले की वजह से इजरायली सेना को ये इलाका छोड़कर पीछे हटना पड़ा। लोकल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अल-कुद्स के साथ भिड़ंत में idf को भारी नुकसान हुआ है। वहीं फिलिस्तीनी रेड क्रिसेंट ने कहा कि एक idf के हमले में अहमद निदाल असलान नाम का जो फिलिस्तीनी घायल हुआ था उसकी मौत हो गई है। इसके अलावा idf के साथ सीधी भिड़ंत में 8 फिलिस्तीनी युवा घायल हुए थे, जिन्हें इलाज के लिए रामल्ला के मेडिकल कॉम्प्लेक्स में भेजा गया है।
आपको बता दें कि स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स में idf पर मोहम्मद मनसरा का घर ढाने का आरोप लगा है। मनसरा की मौत फरवरी 2024 में अल-लुब्बा अल शर्किया के पास हुई थी। मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी सामने आया है कि idf ने इस इलाके में कई घरों में छापेमारी की थी और कई घरों पर बुलडोजर तक चला दिए थे।